हेलो एवरीबॉडी, आज के इस video में हम बात करेंगे INDIAN FOOTBALL के कुछ रोचक समाचार के बारे में। तो guys, without wasting any time let's begin the discussion. East Bengal ने साइन कर लिया है स्पेनिश फॉरवर्ड जेवियर सिवेरियो को। ला पामा से एक समय अपना करियर शुरू करते हुए Javier Siverio Indian Super League में हैदराबाद एफसी की तरफ से खेल रहे थे। आईएसएल में 45 मैचों में 12 गोल उनके नाम है। तो guys definitely he is someone who can score goals और इस फॉरवर्ड के इंक्लूजन से ईस्ट बंगाल के अटैक को डेफिनेटली एक एक्स्ट्रा बूस्ट मिलेंगे। अपडेट आ रहा है इंडियन अंडर 17 टीम से और गाइस अब ऐसा प्रतीत हो रहा है Indian under 17 football team Germany में वीएफबी ऑग्सबर्ग और एफसी स्टटगार्ट के फुटबॉल टीमों के साथ फ्रेंडली मैच खेलने वाले हैं। वैसे guys Indian under 17 football team इस वक्त स्पेन में है और अभी तक टीम के स्पेन दौरा काफी सक्सेसफुल रहा है। रिसेंटली रियल मैड्रिड के खिलाफ टीम ने 3-3 स्कोर लाइन का ड्रॉ खेले थे। तो गाइस डेफिनेटली जर्मनी में कैंप टीम के लिए और भी ज्यादा अपॉर्चुनिटीज लाएंगे। इंटरकॉन्टिनेंटल कप के लिए इंडियन नेशनल टीम के प्रिपरेटरी कैंप में इस बार ब्रैंडन फर्नांडिस को जगह नहीं मिली। हालांकि कई क्रिटिक उनके शामिल ना होने पर सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन जर्नलिस्ट मार्कस मर्गलहाउ के मुताबिक अपने पिता के देहांत के वजह से ब्रैंडन फर्नांडिस इंडियन कैंप से दूर है। वैसे गाइस इंडियन टीम के प्रोबेबल्स के नाम आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, गौर कीजिएगा यहाँ पे northeast united fc का एक भी प्लेयर शामिल नहीं है। अपडेट आ रहा है जमशेदपुर एफसी से और दोस्तों जमशेदपुर एफसी के अगले हेड कोच होने वाले हैं स्कॉट कूपर। इंग्लैंड के इस फुटबॉल कोच ने लेसेस्टर सिटी के यूथ टीम को एक समय पे कोचिंग किया था। इसके अलावा स्कॉट कूपर फिलीपींस के अभी हेड कोच रहे थे। तो गाइस जमशेदपुर एफसी के साथ इंडियन सुपर लीग के एक नया चुनौती उनके सामने है, लेकिन क्या वो वाकई में कामयाब होंगे? That's an interesting question. Greece के स्ट्राइकर दिमित्रिस डायमंटकोस ने एक और सीजन के लिए अपना कंट्रैक्ट केरला ब्लास्टर्स के साथ एक्सटेंड कर लिया है। दिमित्री डायमंटकोस, जिन्होंने एक समय पर ग्रीस के नेशनल फुटबॉल टीम को भी रिप्रेजेंट किया था, पिछले सीजन केरला ब्लास्टर्स की तरफ से 21 मैचों में 10 गोल डाले थे। शायद इसी वजह से उनके साथ टीम ने अपना कंट्रैक्ट एक्सटेंड किया। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है इमरान खान से और दोस्तों northeast united fc के ये प्रभावशाली मिडफील्डर अब खेलेंगे जमशेदपुर एफसी की तरफ से। जी हाँ, ये northeast united fc के लिए एक बहुत ही बड़ा झटका है क्योंकि यहाँ पे इमरान खान अब और टीम के साथ नहीं रहेंगे। दोस्तों what do you think about this move? Do let me know your opinion in the comment section. इसी के साथ गाइस इस video में फिलहाल के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले नई video में। Until then stay safe, stay healthy, अलविदा।